लेंगिक प्रजनन में सफल परागन की क्रिया, अधिक फल उत्पादन और फसल के प्रोडक्शन दोनों के लिए अत्यनत ही महत्वपूर्ण है परागन किसी भी पुष्प के नर्जनन भाग या स्टेमन से पराग कणों का जो पीले पावडर के रूप में पाये जाते हैं दूसरे पुष्प या उसी पुष्प के वर्ति काग्र तक पहुँचना या स्त्री के सर तक पहुँचना यह एक महत्वपूर्ण घटना होती है और इसे ही हम परागन की नाम से जानते हैं संपूर्ण परागन की क्रिया ना होने पर कई फसलों में तो फल और बीज बन ही नहीं पाते और कई जो फसल होते हैं उसमें फल भी निर्मित नहीं हो पाते तो इस प्रकार अलेंगिक प्रजिनन के लिए परागन की क्रिया होना अत्यनत ही आवश्यक और अनिवार्य है परागन के प्रकार परागन दो प्रकार के होते हैं स्वपरागन जिसे हम सेल्फ पॉलिनेशन कहते हैं और दूसरा परपरागन सर्व प्रथम हम देखेंगे स्वपरागण स्वपरागण जिसमें परागण एक फूल से उसी पौधे के किसी अन्य पुष्प में पहुच जाते हैं तब परागण की यह क्रिया सेल्फ पॉलिनेशन या स्वपरागण कहलाती है ध्यान से सुनेंगे जब परागण किसी पुष्प के वर्तिकागर में या एक ही पौधे के अन्य पुष्प के वर्तिकागर में कारकों द्वारा पहुच जाते हैं तब यह घटना स्वपरागण कहलाती है और यह कारक मुख्य रुप से हो सकते हैं कीटों के द्वारा, हवा के द्वारा या पानी के द्वारा तो हम इसे कीट परागण, जल परागण या वायू परागण के नाम से भी इसे जान सकते हैं मटर, गेहुं और चामल इस कुल के पौधों में यह परागन बहुधा पाया जाता है आप यह भी जानते हैं कि कभी कभी आपने देखा होगा कि आपके घर में यदि पपीता का पौधा उगाया जाता है जब पपीता बड़ा होता है कुछ समय बाद हम इंतजार करते हैं कि इसमें फल लगेगा कुछ ऐसे पौधे होते हैं कुछ ऐसे पेड़ होते हैं जिसमें हमको पपीते का फल मिल जाता है लेकिन कभी-कभी पपीते में फल नहीं आते तो हम कहते हैं कि ये फुल ही हो गया है केवल इसमें फ्लार ही रहते है तो इसका भी कुछ रिजन होगा इसका रिजन ये है कि जो पपीते का पौधा होता है वो एक लिंगी होता है अर्थात पपीते का पौधा या तो नर पुष्प को धारन करेगा या मादा मतलब या तो मेल फ्लार वाला प्लांट होगा या फीमेल और इसका पता किसान को शुरू में तो नहीं लगेगा जब पपीते का पौधा बड़ा हो जाएगा और उसमें जब फूल लगना शुरू हो जाएगा उस समय हमको पता चलेगा कि वो फीमेल फ्लार वाला है कि मेल तो इसलिए किसान जब खेतों में पपीते का पौधा या पपीते का फॉर्म हाउस लगाते हैं तो तीन फिमेल प्लांट फिर उसके बाद एक मेल प्लांट इस तरह से क्रमवार पौधे बीज को लगाते हैं ताकि पराकन प्राप्त हो जाए और परागन की क्रिया संपन हो और हमें पपीदे का फल मिल जाए हाला कि अभी कुछ ऐसे भी नसल उत्पादित कर लिए गए हैं जो द्वी लिंगी प्रकार के संकरित नसल हैं दूसरा है पर परागन पर परागन या क्रॉस पॉलिनेशन नाम ही है इसका पर परागन जब पराकन किसी पुष्प से दूसी प्रजादी के दूसरे पुष्प में पहुंच जाते हैं या पहुंचा दिये जाते हैं तो या cross-pollination कहते हैं परागन की ये घटना भी कितो ध्वारा सम्पन्न होती है समान्य रूप से कीटों द्वारा परागन वायू द्वारा परागन और जल सर्व प्रत्म हम देखते हैं कीटों द्वारा परागन कीट परागन जिस में मधु मख्छियां तितलियां या छोटे भौरे ये फूलों में मंडराने लगते हैं और फूलों पर जब वे जाते हैं तो पराखकन उनके शरीर में चिपक जाता है पंखों में पैरों में इस प्रकार जब वे एक फूल से दूसरे फूल की ओर जाते हैं तब ये पराखकन उस दूसरे फूल के वर्तिकाग्र में transfer हो जाता है या उसमें छूट जाता है चूंकि जो वर्तिकाग्र है वो चिप-चिपा होता है और थोड़ा सा चोड़ा होता है तो उसमें पराकण प्रवेश कर जाते हैं गुलाब डहलिया गेंदा और ट्यूलिप इस प्रकार के पौधों में कीट प्लांट है और कीटों को बड़ी जल्दी अपने और आकर्शित कर लेता है इनके भी कुछ विशेष्टाएं है पहली विशेष्टा है कि इनके जो पुश्प होते हैं वे बड़े आकार के और चमकीले होते हैं दूसरी इनकी विशेष्टा है कि इनमें मीठा रस पैदा करते हैं ताकि कीटों को आकर्शित करने के लिए उनमें सुगंध पाया जाता है तीसरी इसकी विशेष्टा है कि इसके परागण चिपचिपे प्रकृतिके होते हैं तो ये तो है कीट परागण अब दूसरा हम देखते हैं प्रकार वायू परागण जैसा कि नाम से ही इस पस्ट है एर पॉलिनेशन कुछ फूल ऐसे होते हैं जो बड़ी मात्रा में सूखे परागण उत्पन करते हैं जब ये परागण परिपक्व हो जाते हैं तो परागण कोश तूट जाता है और परागण हवा के द्वारा दूर दूर तक फैल जाते हैं और अन्य पुष्प के वर्थी कागर में पहुच जाते हैं तो इस प्रकार वे एक फूल से दूसरे फूल में इस्थानांत्रित हो जाते हैं मक्का, गेहूं, ताड, घास और चामल आप सुक्षमता से देखेंगे कि चामल का फूल कैसा होता है गेहूं का फूल कैसा होता है कभी देखें हैं आप तो देखने का प्रयास जरूर करेंगे जब भी आप खेतों से होकर गुजरेंगे तो आप देखने का प्रयास करेंगे कि चावल है गेहू है उराइजर से टाइवा चावल इसके पुश्प किस प्रकार के होते हैं और इनकी पंखुडी बाय दलपुंज दलपुंज होता है या नहीं होता है इसको आप सुक्षमता स से थोड़ा सा निरिक्षन करेंगे इन पौधों की कुछ विशेष्टाएं हैं कि पहला तो इनके पराकन छोटे और सुखी प्रकृति के होते हैं ताकि यह वायू परागन इसमें आसानी से हो सकें दूसरी इनकी विशेष्टा है कि इनका जो वर्तिकाग्र है स्टिग्मा ह वो बड़ा होता है तीसरी विशेष्टा है जो मैं अभी अभी बता रही थी इनके फूलों का आकार या तो छोटा होता है या इनके फूल दिखाई ही नहीं देते हैं तो इस प्रकार ये तीन विशेष्टाओं के साथ इनमें एक और विशेष्टा होती ही कि पराग्र कोиваем म लंबे और फूल से बाहर निकले होते हैं ताकि आसानी से वाइयू परागण इसमें किया जा सके परागण का तीसरा प्रकार है जो पर परागण है उसका तीसरा कारक है पानी के द्वारा या वाटर कॉलिनेशन जैसा की नाम से ही इसपष्ट है कुछ ऐसे पोधे होते हैं जो जल के भीतर रहते हैं निमगन प्लांट जिसको कहते हैं वैली सिनेरिया है हाइडरीला है बहुत सारे पौधे हैं जो जल के भीतर रहते हैं तो जल के बाहर जो एरो स्पेस में जो हैं वो तो हमें दिखाई देता है कि किस प्रकार से उसमें परागण होता है लेकिन जो जल के भीतरग पौधे रहते हैं उनमें भी परागन की घटना होती है और यह होती है जल के बहाओ के द्वारा तो जो वैली सुनेरिया जली पौधा है इसके अलग अलग पौधे पर इसमें भी पपीते की तरह एक मेल प्लांट अलग होता है और फीमेल प्लांट अलग होता है तो न नर में थोड़ा सा छोटा होता है ताकि आसानी से वो पौधे से अलग होकर पानी के बहाओ के साथ जा सके तो परिपक्प जो नर है वो मूल पौधे से अलग हो जाते हैं वे पानी की धारा के साथ साथ चलते हैं और मादा फुलों के संपर्क में आकर पराग कोश फट जाते ह पराग कंड वर्तिकागर पर गिर जाते हैं और इस प्रकार से परागण की घटना संपन्न होती है दूसरा इसका प्रमुख एक्जामपल है हाइडरीला जो धागे के समान होता है हाइडरीला में भी जल परागण या वाटर पॉलिनेशन पाया जाता है इन पॉधों की भी कुछ विशेष्टा आये हैं इनके पुश्प की पहली विशेष्टा है कि इनके फूलों का आकार छोटा होता है दूसरी विशेष्टा है कि परागण हलके होते हैं ताकि पानी में आसानी से तैर सके तो इस प्रकार हमने देखा कि परागण क्या है कितने प्रकार का होता है तो परागण का किसी पुष्प से उसी पुष्प या अन्य पुष्प के वर्ति कागर तक पहुँचना मतलब मेल गैमिट का या नर कोशिकाओं का फिमेल गैमिट तक पहुँचना इस घटना को हम परा परागन कहते हैं यह घटना तीन कारकों द्वारा संपादित होती है कीटों के द्वारा वायू के द्वारा और जल के द्वारा परागन भी दो प्रकार से संपन्ध होता है स्वापरागन पर परागन स्वापरागन और पर परागन दोनों में ही तीनों कारक के द्वारा पहरण के साथ देखा अब कुछ समय पहले मैंने आपको एक प्रश्न पूछा था कि क्या चमगादड के द्वारा भी परागन की घटना होती है हाँ अगर होती है तो उसे हम किस नाम से जानते हैं तो इसका उत्तर मैं भी आपको बता देती हूं कि चमगादड के द्वारा भी परागन की घटना होती है और उस परागन को चिरोप्टेरोफिली के नाम से हम जानते हैं या इसे पक्षी परागन या क्योंकि चमगादड एक मैमल्स है वो पक्षी जैसा तो है पर पूर्ण रूप से हम उसे पक्षी नहीं है तो इसके द्वारा जो परागन होता है उसको चिरोप्टेरोफिली के नाम से हम जानते हैं